बिग बॉस 16 जब से शुरू हुआ है तब से ही टीना और शालीन का रिष्टा सबकी समच से बाहर रहा है शो के कंटेस्टेंट के साथ साथ बाहर के लोग भी टीना शालीन के रिष्टे को फेक कह रहे हैं हाली में बिग बॉस में MC स्टैन का एक कॉंसर्ट हुआ था जिसमें लड़ाई के तुरंत बाधी टीना और शालीन एक दूसरे की बाहों में बाहें डाल कर डांस करते दिखे जिसे देखकर हर कोई हैरान रहे था वहीं अब वीकेंड के बार में सल्मान खान ने टीना दत्ता को पुरी तरह फटकाल लगाई सल्मान कहते हैं छकड़ा हो गया, म्यूसिक बजा और ये चल रहा है डांस कर रहे हो, चिपक रहे हो, क्या है ये टीना तुम कौन सा गेम खिल रही हो और किसके साथ शालीन के अलावा बाकी और कोई नहीं थे डांस करने के लायक या चिपकने के लायक सल्मान ने टीना से कहा, कि वो इतनी भी नादान नहीं है कि उन्हें कुछ समझ नहीं आता, वो जान बुचकर शालीन के नस्दीक जाती है और फिर उन्हें दूर कर देती है, ऐसा वो सिर्फ केम के लिए कर रही है सल्मान ने कहा कि अगर वो ऐसा कर भी रही है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ऐसा करना है तो डंके की चोट पर करो, ना कि पब्लिक को बेवकुब बना कर इस पर तीना जवाब देते हुए कहती है कि मैं धोंग नहीं कर रही हूँ, मैं प्यार में नहीं पढ़ सकती हूँ मैंने शालीन को कहा है हमारा कुछ नहीं हो सकता सलमान ने तो टीना की क्लास ली ही साती अर्चना कौटम भी टीना को खरी खोटी सुनाई बिना नहीं रह पाई दरसल घर में इस चीम आयरन को लेकर बहस शुरू हुई जिसमें अर्चना ने टीना को चोरनी कह दिया इतना ही नहीं उन्होंने सौंदरिया के साथ रूम में जाकर भी काफी कुछ इल्टा सीधा बोला अर्चना ने कहा कि ये बॉइफ्रेंड के पैसे भी चुराती होगी टीना की उम्र का सिक्र करते हुए कहा कि अपने आपको 16 साल की समझती है इस एक्सपायर्ड आइटम पर खर्चा कौन करता होगा बॉइफ्रेंड भी अंकल जैसा ही होगा अर्चना के इस बयान पर टीना दत्ता के परिवार वालों ने नाराज़की जाहिर की है टीना और शालीन का रिष्टा आपको कैसा लगता है कमेंट में बताएं कि अन्या है नारी से जुड़ी मोर अपडेट्स के लिए हमारे इंस्टेग्राम को फॉलो, फेस्बुक को लाइक और यूट्यूब चानल सब्सक्राइब करना ना भूले